Hello students, this is Vaishali Jain और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Examsguruji पर। आज हम यहाँ पर जीके के 40 क्वेश्चंस को यहाँ पर देखने वाले हैं, उनके आंसर्स आपको बताने हैं, सभी बच्चों को यहाँ पर आंसर बताने हैं, क्योंकि अभी आपका Delhi Police Constable का जो एग्ज़ाम है उसका एडमिट कार्ड आ चुका है। I hope आप सभी लोगों ने डाउनलोड कर लिया होगा। अगर आपने डाउनलोड कर लिया है तो जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइए आपका एग्ज़ाम किस डेट में है और कब है। तो यहाँ पर हम 40 क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, सभी क्वेश्चंस के आंसर का कमेंट नीचे, आंसर जो है नीचे कमेंट करके उनका आंसर करना है। सभी क्वेश्चंस आपको करने हैं 40 की 40। देखते हैं कौन सबसे ज्यादा प्रश्नों को यहाँ पर सॉल्व कर पाता है। तो आपको क्या करना है, कमेंट करके आंसर यहाँ पर बताने हैं सभी को। जल्दी से सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। और अगर आपने अभी तक रीजनिंग का जो क्रैश कोर्स चल रहा है उसको नहीं देखा है तो जल्दी से जाकर चैनल पर देख लीजिएगा। वीडियो के बाद बहुत सारी वीडियोस मैंने उस पर अपलोड कर दी है। क्रैश कोर्स चल रहा है, डेली हम वहां पर टॉपिक वाइज डिस्कशन करते हैं। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत में रेपो दर कौन निर्धारित करता है? जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइए, भारत में जो रेपो दर है वो कौन निर्धारित करता है? रेपो दर मतलब रेपो रेट कौन निर्धारित करता है? तो हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, यानी भारतीय रिजर्व बैंक जो है वो क्या करता है, वो रेपो दर जो है उसको निर्धारित करता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न, किस प्रकार की सरकार में लोगों को स्वयं के शासकों को चुनने की अनुमति होती है? किस प्रकार की ऐसी सरकार है जिसमें क्या है, जनता जो है, लोग जो है, सरकार में क्या होता है, लोगों को स्वयं के शासक, वो खुद का स्वयं का शासक चुन सकते हैं। कौन सी ऐसी सर, कौन सी ऐसी होती है सरकार, सरकार का ऐसा कौन सा प्रकार है, जल्दी से बताइए। और यहाँ पर करेक्ट आंसर है लोकतंत्रीय यानी डेमोक्रेटिक। ऐसा क्या है, एक एक प्रकार है जिसमें लोगों को स्वयं के शासकों को चुनने की अनुमति होती है। भारत भी एक, भारत भी क्या है, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। आगे चलते हैं नेक्स्ट बताइए, भारतीय संविधान के अनुसार किस परिस्थिति के अंतर्गत अभिव्यक्ति की जो स्वतंत्रता है नागरिकों से छीन ली जाती है? कौन सा ऐसा भारतीय संविधान के अनुसार कब ऐसा होता है कि भारत की जो लोगों की जो नागरिकों की नागरिक जो होते हैं उनकी अभिव्यक्ति की जो स्वतंत्रता है वो छीन ली जाती है? जल्दी से नीचे कमेंट करके आंसर बताइए, इसका आंसर क्या है।
और इसका करेक्ट आंसर हमारा क्या है? सेंसरशिप। जो सेंसरशिप होता है उसमें क्या होता है? नागरिकों से उनकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन क्या होता है, छीन लिया जाता है। आगे चलते हैं, जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को हम यहाँ पर कवर करेंगे। इनमें से कौन संसद का एक हिस्सा है लेकिन दोनों सदनों में से किसी का भी एक सदस्य नहीं है? ये सभी क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं। इनमें से कौन संसद का एक हिस्सा है, जल्दी से बताइए, लेकिन वो दोनों सदनों में से किसी का सदस्य नहीं होता है। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या है। और यहाँ पर करेक्ट आंसर है option D, the president of India. Bharat के राष्ट्रपति ऐसे होते हैं जो संसद का तो हिस्सा होते हैं लेकिन दोनों सदनों में से किसी के भी सदस्य नहीं होते। आगे चलिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को संविधान का संशोधन करने की शक्ति देता है? भारत का जो भारतीय संविधान है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें ऐसा कौन सा अनुच्छेद है जो संसद को संविधान का संशोधन करने की शक्ति देता है? जल्दी से नीचे कमेंट करके आंसर बताइए, क्या आंसर है। सभी लोगों के, सभी बच्चों के यहाँ पर आंसर आने चाहिए। और आंसर क्या है? ऑप्शन डी, आर्टिकल 368, अनुच्छेद 368। अनुच्छेद जो 368 है वो क्या कहता है? वो कहता है, वो कौन सी शक्ति प्रदान करता है? संविधान का संशोधन करने की शक्ति वो प्रदान करता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से बताइए। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर द्वारा भेजा गया राजदूत कौन था? जल्दी से बताइए, यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर द्वारा भेजा गया राजदूत कौन था? किसने चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था? जिसने कौन, किसको भेजा था? जल्दी से नीचे कमेंट करके आंसर बताइए। और इसका करेक्ट आंसर है मेगस्थनीज। बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में पश्चिम एशिया के जो यूनानी राजा थे ना, सेल्यूकस निकेटर, उन्होंने कौन राजदूत भेजा था? मेगस्थनीज को भेजा था। आगे चलते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के समय भारत के वायसराय कौन थे? ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है प्रश्न। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन के समय भारत के वायसराय कौन थे? जल्दी से नीचे कमेंट करके आंसर बताइए, इसका आंसर क्या है। सभी बच्चों को यहाँ पर आंसर करना है। और यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? लॉर्ड डफरिन। क्या है? लॉर्ड डफरिन को भारत कौन थे? ये भारत के वायसराय थे। कब? जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन हुआ था तब भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड डफरिन। आगे चलते हैं, किस वर्ष महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटकर आए थे? जल्दी से बताइए किस सन में आए थे?
और इसका करेक्ट आंसर क्या है? 1915। 1915 में जो महात्मा गांधी हैं वो दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटकर आए थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार-बार एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, धम्म की शिक्षा देने के लिए अशोक ने डैश किन पदाधिकारियों की नियुक्ति की थी? किन पदाधिकारियों की नियुक्ति की थी धम्म की शिक्षा, शिक्षा देने के लिए अशोक ने? जल्दी से बताइए क्या आंसर है इसका। सभी के लगातार आंसर आने चाहिए। और आप सभी लोगों की दिवाली कैसी रही है? I hope safe रही होगी, सुरक्षित रही होगी और आपने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया होगा। पटाखे तो नहीं ही फोड़े होंगे ना आपने, है ना? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? धम्म महात्मा। धम्म महात्मा इनकी, इनको क्या किया था, इन पद, ये क्या थे, इनकी नियुक्ति की थी धम्म की शिक्षा देने के लिए किसने? अशोक ने। आगे चलते हैं, जैन तथा बौद्ध धर्म के समय कितने आश्रमों को मान्यता प्राप्त हुई थी? जब जैन और बौद्ध धर्म था, बौद्ध धर्म का पीक था, पीक था, उसमें उसके समय कितने आश्रमों को मान्यता प्राप्त हुई थी? जल्दी से बताइए। तो यहाँ पर आंसर क्या है? ऑप्शन बी फोर, यानी चार क्या है, चार आश्रमों को मान्यता प्राप्त हुई थी। आगे चलते हैं, तमिलनाडु के तट अपनी कुल वर्षा का एक बड़ा हिस्सा प्राप्त करते हैं। मतलब किस महीने में वहां पर तमिलनाडु के तट पर बहुत बड़ी ज्यादा वर्षा होती है? जल्दी से बताइए, तमिलनाडु के जो तट है अपनी कुल वर्षा का एक बड़ा हिस्सा प्राप्त करते हैं किस महीने में? जल्दी से बताइए। और यहाँ पर करेक्ट आंसर है हमारा अक्टूबर से नवंबर। अक्टूबर से नवंबर तक जो तमिलनाडु के तट, तट होते हैं ना, वहां पर ज्यादा वर्षा होती है। आगे चलते हैं, सूरज की तरह स्वयं से प्रकाश का उत्सर्जन वाले करने वाली वस्तुएं क्या कहलाती हैं? जैसे सूरज है वो क्या करता है, स्वयं से प्रकाश का उत्सर्जन करता है ना वो, है ना? तो ऐसी उत्सर्जन करने वाली वस्तुएं क्या कहलाती है? जल्दी से बताइए। आंसर, सभी के आंसर्स यहाँ पर आने चाहिए मेरे पास। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार बोल रही हूँ, इन प्रश्नों को जरूर करके जाइएगा, अपना स्कोर देखिएगा आपका स्कोर कितना हुआ है। तो यहाँ पर आपका आंसर है प्रकाशमान वस्तुएं। उनको क्या बोलते हैं? प्रकाशमान वस्तुएं बोलते हैं। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं, जो सूर्य की तरह प्रकाश का उत्सर्जन करे प्रकाशमान वस्तुएं, मतलब वो प्रकाश आपको क्या कर रही है, उत्सर्जन कर रही है ना प्रकाश का। तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट प्रश्न क्या है, विद्युत सेल की धातु की टोपी आमतौर पर विद्युत सेल का क्या है? डैश टर्मिनल है। जल्दी से बताइए किस प्रकार का टर्मिनल है? विद्युत सेल जो है उसकी धातु की टोपी आमतौर पर विद्युत सेल का किस प्रकार का टर्मिनल है? जल्दी से नीचे कमेंट करके आंसर बताइए।
और यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है पॉजिटिव। वो कैसा टर्मिनल है? वो एक पॉजिटिव टर्मिनल है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणुओं के कारण नहीं होता है? मतलब वायरस के कारण नहीं होता है, इनमें से कौन सा रोग? जल्दी से बताइए। पोलियो, चेचक यानी चिकन पॉक्स, इन्फ्लुएंजा यानी टाइफ, अब नेक्स्ट है आपका टाइफॉइड यानी आंतों का ज्वर। जल्दी से बताइए इसमें से कौन सा विषाणु यानी वायरस के थ्रू नहीं होता है? कौन सा डिसीज जो है वायरस के थ्रू नहीं होती है? तो यहाँ पर हमारा आंसर है टाइफाइड जो होता है वो वायरस के कारण नहीं होता है। टाइफाइड क्या है? वायरस के कारण नहीं होता है। और ये जो सभी रोग है ये क्या होते हैं? विषाणु यानी वायरस के कारण होते हैं। आगे चलते हैं, एक इमारत में ईंटें जीवों में डैश के समान है। एक इमारत में ईंटें मतलब जैसे इमारत में ईंटें होती है ना, वैसे ही जीवों में क्या होता है वो आपको बताना है। मतलब ईंट मतलब इमारत जो है ना वो ईंटों से ही बनती है, तो जीवों में ऐसा क्या होता है जिससे उनका शरीर चलता है? जल्दी से बताइए। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? कोशिकाएं यानी सेल। जो सेल्स होते हैं ना वो क्या है? जीवों में ऐसे हैं जैसे एक इमारत में ईंटें होती हैं। आगे चलते हैं, पदार्थ जो आम तौर पर स्वाद में कड़वे होते हैं तथा साबुन छूने पर साबुन से प्रतीत होते हैं उनको क्या कहते हैं? ऐसे कौन से पदार्थ हैं जिनको हम टेस्ट करें तो वो कड़वे होते हैं स्वाद में तो, लेकिन अगर हम उनको छुएं तो वो साबुन से प्रतीत होते हैं, मतलब सॉफ्ट होते हैं। जल्दी से बताइए इसका आंसर। सभी के आंसर आने चाहिए। और यहाँ पर आंसर है क्षारक यानी बेसिस। बेसिस ऐसे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में तो कड़वे होते हैं लेकिन छूने पर साबुन के जैसे प्रतीत होते हैं। आगे चलिए, मापन का अर्थ किसी अज्ञात मात्रा की तुलना कुछ निश्चित ज्ञात मात्रा के साथ होता है जिसे क्या कहा जाता है? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। तो यहाँ पर आंसर क्या है हमारा? इकाई यानी यूनिट। मापन का क्या अर्थ होता है? किसी अज्ञात मात्रा की तुलना कुछ निश्चित ज्ञात मात्रा के साथ होता है तो उसे इकाई कहते हैं। हमें नहीं पता है कि क्या है, लेकिन अगर हम उसकी तुलना, जैसे हम वेट करते हैं तो वो किलो में करते हैं ना, तो किलो क्या हुई, एक इकाई तो हुई, यूनिट हुई ना, वेट करने की एक यूनिट हुई, तो क्या है, इकाई कहा जाता है। आगे चलते हैं, कुछ समय के लिए खुले में छोड़े हुए लोहे के एक टुकड़े पर भूरे रंग की जो झिल्ली के रूप में अर्जित पदार्थ है वो क्या है? बहुत इजी क्वेश्चन, बहुत बार पूछा जाता है, बहुत इजी प्रश्न है लेकिन बहुत बार पूछा जाता है। जल्दी से बताइए सभी लोग इसका आंसर।
जब आप लोहे के टुकड़ों को क्या करते हैं, हवा में छोड़ देते हैं ना, खुले में छोड़ देते हैं, उसमें भूरे रंग की झिल्ली हो जाती है, उसको क्या बोलते हैं, जंग बोलते हैं, यानी रस्ट उसको इंग्लिश में बोलते हैं। आगे चलते हैं, सेल्यूलोज, जो सेल्यूलोज है ये एक बहुलक है, ये उदाहरण मतलब सेल्यूलोज डैश का एक बहुलक है। किसका बहुलक है सेल्यूलोज, जल्दी से बताइए। Cellulose is a polymer of, किसका बहुलक है सेल्यूलोज? और यहाँ पर करेक्ट आंसर है गैलेक्टोज का। किसका? सेल्यूलोज गैलेक्टोज का एक बहुलक है, तो यहाँ पर आंसर है ऑप्शन बी गैलेक्टोज। सभी को यहाँ पर अपने जो आप गलत आंसर्स कर रहे हैं वो नोट डाउन करने हैं। और अगर अभी तक आपने रीजनिंग का क्रैश कोर्स नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद सभी लोग जरूर देख लीजिएगा। धुएं तथा कोहरे से बनी वातावरण में मोटी कोहरे की परत क्या कहलाती है? सभी को पता होगा ना, धुएं और कोहरे से बनी जो वातावरण में मोटी परत हो जाती है ना, कोहरे की तरह दिखती है, वो क्या कहती कहलाती है? जल्दी से आंसर करिए। आंसर क्या है? स्मॉग यानी धुंध। अब सर्दियां आ गई है ना, तो अभी आपको मॉर्निंग में क्या होगा, धुएं और कोहरे से बनी एक मोटी परत दिखाई देगी, उसको क्या बोलते हैं? स्मोक यानी धुंध बोलते हैं। अभी आप सभी लोगों ने इतने पटाखे छुटाए दिवाली पर, वो भी क्या बन गए? धुंध। बिल्कुल बड़ी दिवाली वाले दिन, जिस दिन मेन दिवाली होती है उस दिन बहुत आकाश में बहुत धुआं ही धुआं था, उसकी एक परत सी बिछ गई थी। आगे चलते हैं, एक जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में संख्या का पिरामिड होता है। कैसा पिरामिड होता है जल्दी से बताइए। एक जलीय पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है उसमें संख्या का पिरामिड क्या कहलाता है? जो संख्या का पिरामिड होता है वो कैसा होता है? और यहाँ पर हमारा आंसर क्या है? सदैव सीधा यानी ऑलवेज अपराइट। कैसा होता है? सदैव सीधा होता है यानी ऑलवेज अपराइट। आगे चलते हैं, यूनानियों को निम्नलिखित में से किस भारतीय राजा ने बाहर निकाला निकाल दिया था? कौन सा ऐसा राजा था जिसने यूनानियों को भारत से बाहर निकाल दिया था? जल्दी से बताइए इसका आंसर। और यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है चंद्रगुप्त मौर्य, यानी ऑप्शन सी करेक्ट है। किसने भारत, किस भारतीय राजा ने निकाला था? चंद्रगुप्त मौर्य ने निकाला था। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्या है? निम्नलिखित में से किसने गदर पार्टी की स्थापना की? कौन ऐसा है जिसने गदर पार्टी की स्थापना की? जल्दी से बताइए। और यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? लाला हरदयाल। जो लाला हरदयाल थे उन्होंने गदर पार्टी की स्थापना की। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। किसने गदर पार्टी की स्थापना की? लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना की। आगे चलते हैं, नेक्स्ट प्रश्न, निम्न लोक नृत्यों में से कौन सा राजस्थान के साथ जुड़ा हुआ है? कौन सा ऐसा लोक नृत्य है इनमें से जो राजस्थान का लोक नृत्य है?
जल्दी से बताइए आंसर। और आंसर है यहाँ पर हमारा गैर। गैर जो है ये एक राजस्थान का लोक नृत्य है। आगे चलते हैं, किस वर्ष महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था? जल्दी से बताइए कौन सा ऐसा वर्ष था जब महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी? और यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? 1930। 1930 सन में क्या हुआ था? महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी। आपसे ये भी पूछा जा सकता है सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? साबरमती आश्रम से हुई थी। आगे चलते हैं, चिल्का झील निम्न में से किस राज्य में है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। चिल्का झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? जल्दी से बताइए किस राज्य में स्थित है चिल्का झील? और ये स्थित है ओडिशा में। कहां पर स्थित है? ओडिशा में चिल्का झील स्थित है। आगे चलते हैं, विश्व का सबसे कम उम्र का बलित पर्वत कौन सा है? विश्व का सबसे कम उम्र का बलित पर्वत जल्दी से बताइए। यहाँ पर आंसर क्या है? हिमालय। हिमालय क्या है? सबसे कम उम्र का बलित पर्वत है। आगे चलते हैं, विश्व का एकमात्र ऐसा देश कौन सा है जिसका ध्वज जो है ना तो वर्गाकार है ना ही आयताकार है? कौन सा ऐसा देश है? ऐसा देश है आपका नेपाल। विश्व का एकमात्र नेपाल ही ऐसा देश है जिसका ध्वज यानी फ्लैग जो है ना तो वर्गाकार है ना आयताकार, उसका फ्लैग कुछ ऐसी शेप का है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम भारतीय क्षेत्र में नहीं होता है? कौन सी ऐसी नदी है जिसका जो उद्गम है भारतीय क्षेत्र में नहीं होता है? जल्दी से बताइए क्या आंसर है इसका। और इसका आंसर है ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र जो नदी है उसका जो उद्गम है वो भारतीय क्षेत्र में नहीं होता है। आगे चलते हैं, विश्व का सबसे कम उम्र का बलित पर्वत, अभी तो हमने ये पढ़ा, देखिए दो बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, लास्ट ईयर भी, बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा है अब तो पता ही चल गया होगा, हिमालय। सबसे कम उम्र का बलित पर्वत कौन सा है? हिमालय है। आगे चलते हैं, कौन सी पर्वत श्रृंखला दक्कन के पठार को भारतीय गंगा के मैदान से अलग करती है? कौन सी ऐसी पर्वत श्रृंखला है जो दक्कन के पठार को भारत गंगा के मैदान से अलग करती है? जल्दी से बताइए।
और हमारा इसका सही आंसर है विंध्या। जो विंध्या पर्वत श्रृंखला है ये क्या करती है? दक्कन के पठार को भारत गंगा के मैदान से अलग करती है। आगे चलते हैं, भारत में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? जल्दी से बताइए, भारत में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? और इसका करेक्ट आंसर है असम। असम जो है वहां पर भारत का सबसे बड़ा, वो क्या है, भारत में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वर्षा का एक रूप नहीं है? इनमें से कौन सा ऐसा है जो एक वर्षा का रूप नहीं है? जल्दी से बताइए। और यहाँ पर हमारा आंसर क्या है? कोहरा। कोहरा क्या है? एक वर्षा का रूप नहीं है, है ना। वर्षा, एक तो वर्षा है ही, हिमपात, स्नोफॉल और हॉल, ये सभी क्या है? वर्षा का रूप है, लेकिन कोहरा वर्षा का रूप नहीं है। आगे चलते हैं, विमानों की ऊंचाई मापने के लिए कौन सा यंत्र उपयोग किया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। विमानों की ऊंचाई मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग करते हैं? जल्दी से बताइए। और हमारा इसका करेक्ट आंसर क्या है? अल्टीमीटर। विमानों की ऊंचाई मापने के लिए अल्टीमीटर का यूज किया जाता है। आगे चलते हैं, परमाणु प्रक्रिया जिसमें एक भारी नाभिक लगभग बराबर द्रव्यमान के दो नाभिक में विभाजित होता है, क्या कहलाता है? इसमें क्या होता है? परमाणु प्रक्रिया जिसमें एक भारी जो नाभिक है उसके लगभग वो जो है दो नाभिकों में, बराबर नाभिकों में क्या हो जाता है? डिवाइड हो जाता है, दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, उसको क्या बोलते हैं? तो इसका हमारा आंसर है नाभिकीय विखंडन। क्या बोलते हैं उसको? नाभिकीय विखंडन उसको बोलते हैं। आगे चलते हैं, इनमें से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग है? कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग है? जल्दी से बताइए कमेंट करके आंसर। कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग है? और यहाँ पर हमारा आंसर है अवरक्त किरणें। जो अवरक्त किरणें हैं वो क्या है? विद्युत चुंबकीय तरंग है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से किससे बिनाइन निकाला जाता है? हमें क्या बताना है? जो बिनाइन है, है ना, वो किससे निकाला जाता है? क्विनिन किससे निकाला जाता है? जल्दी से बताइए। और यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? चिनकोना यानी कुनैन। कुनैन क्या है? कुनैन से बिनाइन निकाला जाता है। आगे चलते हैं, क्या प्रश्न दिया गया है? निम्नलिखित मत्स्यों में से किससे स्विम ब्लैडर अनुपस्थित है? किसमें क्या है स्विम ब्लैडर अनुपस्थित है? जल्दी से बताइए। और यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? कार्टिलेजेनिस, कार्टिलेजिनस फिश जो है उसमें क्या है? स्विम ब्लैडर क्या है? अनुपस्थित है, उसमें नहीं होता है। आगे चलते हैं, सोडा लाइम, जो सोडा लाइम है इनमें से किसका मिश्रण है? जल्दी से बताइए, सोडा लाइम इनमें से किसका मिश्रण है?
देखिए क्वेश्चंस जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। अब आपकी तैयारी आपकी हो चुकी है, अब आप कुछ नया मत पढ़िएगा। आपको अब क्या करना है, सिर्फ रिवीजन करना है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए। और यहाँ पर आंसर क्या है, N A O H plus C A O H two, ये क्या है, सोडा लाइम का मिश्रण है। आगे चलते हैं, पेट्रोलियम जो है किसका मिश्रण है, सॉरी पेट्रोलियम जो है डैश का एक मिश्रण है, इनमें से किसका मिश्रण क्या है, पेट्रोलियम है। जल्दी से बताइए, जल्दी से सभी लोगों का आंसर आना चाहिए। और यहाँ पर आंसर क्या है, हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन का एक जो पेट्रोलियम है वो एक मिश्रण है। तो यहाँ पर हमने 40 क्वेश्चंस आज कंप्लीट कर लिए हैं। आज हमने यहाँ पर 40 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं। जल्दी से सभी लोग नीचे कमेंट करके बताइए आप सभी लोगों ने 40 में से कितना स्कोर किया है। और सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए Examsguruji, और Telegram चैनल को भी जो ज्वाइन कर लीजिएगा। Examsguruji के नाम से Telegram चैनल है, वहां पर आपको पीडीएफ्स प्रोवाइड की जाती है। तो सभी लोग क्या करिए, ज्वाइन कर लीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए सभी लोग, ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड होती है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, कोई भी आपका मिस नहीं होगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Bye bye, take care, have a nice day.